सो हेलो एवरीवान मैं आप स्वागत करता हूँ आपका इस बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर जहां पर आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट जो की आपके एक्जैम के लिए हो सकते हैं बहुत जादा इंपॉर्टेंट ध हमने सबसे पहले 9th schedule को जोड़ अगर तुमको पता हो तो आपका हमारे पास total 12 schedule होते हैं उसमें से 9th schedule जो आपका बात करता है वो land reforms के बारे में आपका बातचीत करता है ठीक है land reforms को आपका जो basically judicial review के अंदर आपका लेकर आया गया और इसने आपका जो है socially economic backward classes को आपका improve कर दिया इसी के साथ आपका एक होता है 7th amendment act of 1956 जो की बहुत जादा important है अगर आप इसको समझेंगे तो 7th constitution amendment act of 1956 के अंदर हमने कुछ चीजों के उपर आपका focus किया था जैसे for example सबसे पहले हमने क्या किया कि जो second and seven schedule है हमारा ठीक है उसको आपका amend करने के तरफ आपका बातचीत कर चुके थे second और seven को आपका याद रखिएगा ठीक है सर इसके अलावा हम आते हैं 10th की तरफ तो 10th आपका जो हमारा 1961 में इसके अंदर हमने क्या कर दिया था इसके अंदर हमने आपका जो है दादरा नागर हवेली और जो दादरा नागर हवेली वा 1963 की तरफ बात करें तो इसने नागलेंड को स्टेट हुट की तरफ आपका बातचीत कर दी थी जो नागलेंड है हमारा अगर आप देखेंगे तो अरुनाचल प्रदेश मनीपूर और नागलेंड और मनीपूर चीए तो यहां पर आपका जो नागलेंड आएगा इसको special provision आ Amendment Act के अंदर गुलक नाथ जी के बारे में बात हुई है अब आते है 25 पर 25 Constitution Amendment Act पर जाएंगे तो वहां पर जो यह लेकर आया गया था 1971 में तो इसमें आपका क्या हुआ जो आर्टिकल 31C है of the Indian Constitution उसमें आपका बातचीत की गई और fundamental right को आपका यह बात बताया गया कि fundamental right हमेश इसकलिए आपका deal करते है सिक्केम से रिएक में statehood provide कराई गई है और एक में आपका जो है सिक्केम को जोडने के अंदर बात की गई है यह आपका homework के आप मुझे बताएंगे किसके अंदर आपका सिक्केम को जोड़ा है और किसके अंदर आपका जो है यह बताया गया है कि सि 40 सेकंड में आपका लिस्ट लंबी है थोड़ी सी 40 सेकंड अगर आप चाहेंगे तो इसमें सबसे पहले आपका तीन वर्ड जहां से पेपर में आपका कोशन आया हुआ है socialist secular integrity ये preamble के अंदर आपका जूड़े गए इसके अलाबा part 4 थे of the Indian constitution fundamental duties को आपका constitution के अंदर जूड़ा गया और अगर आप दिखेंगे तो आपका जो हमारा tenure था लोग सभा का उसको बढ़ा कर 5-6 साल कर दिया गया क्योंकि ये चल रहा था time period आपका emergency का मैडम इंद्रा गांधी के आपका चल रही थी और इसके अलाबा all India judicial services के बारे में आपका implement करने के बारे में बारचीत की गई ये इस साल भी आपका द्रोपती मुर्मुर्जी जो की हमारी आपका क्या है प्रेजिडेंट साहिब आए उन्होंने भी आपका इसके ऊपर चर्चा की है इसके अलाबा 44th constitution amendment act में जितरे भी आपका उल्टे सीरे काम किया गया 1976 में उनका reversal किया गया और emergency शब्द को आपका internal disturbance को आपका खतम किया गया और आप rebellion शब्द को जोड़ा गया constitution के अंदर इसके अलाबा 20 और 21 को आपका जोई क्या कर दिया गया compulsory कर दिया गया 50 second constitution amendment act of 1985 की तरह आप आएंगे तो 50 second constitution amendment act of 1985 आपको दो चार चीज़ों के उपर आपका बातचीत करकर दिखा जाएगा जैसे अगर आप बताएंगे तो 50 second के अदर आप जाते ही सबसे पहले क्या देखत इसके अलाबा एक चीज में आपका बोल गया बतानी छोटी सी कि judicial review वाली जो चीज़े होती है उसका मतलब यह होता है कि जैसे कोई भी चीज के उपर आप बातचीत करेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको सबसे पहले आपका जो है basically implement करने पड़ेंगे कोई भी का उसको आपका judicial review के अंदर लेकर आ सकते हैं अब आते हैं 50 second के अंदर 50 second constitutional amendment act of 1985 जो है यह 10th schedule को आपका constitution के अंदर जोडता है 10th schedule का मतलब है anti defection law anti defection law आपका constitution के अंदर जोड़ने का मतलब था कि अब जो आप दल वदलने की प्रिकरिया देखते हुआ आते थे पहले कोई भी party को join कर लेते थे किसी भी party से आते थे वो अब लागू नहीं होगा जो हमारे आपका ये member आते नॉमिनेटेड इनको total 6 महीने का time period दिया वरना फिर इनके उपर भी anti defection law लगा दिया जाएगा इस speaker के पास इसमें होती है main power और speaker आपका जो है क्या होता है जो decide कर देगा वही main power के तो जाएगा 61st constitution amendment act में आपका voting age को reduce करकर 21 साल से 18 साल कर दिया गया और इसी में आपका जो है जो हमारे election commission थे उसको 2 से 3 भी किया गया था बीच में इसके अलावा आते हैं 69th constitution amendment act of 1991 ये डेली से संबन देता है और डेली को अगर संबन देता है तो तुम मुझे बताना 239 AA क्या ये भी आपका बातचीत हुई है और डेली को legislative assembly कौन से amendment के थू दिया गया था ये आप मुझे comment section में बताएंगे 73rd constitution amendment act of 1992 ये पंचायती राज से डेल करता है पंचायती राज को आपका add किया गया था और तुम मुझे बताना कि पंचायती राज के अंदर आपका list कितनी है जैसे हमारे पास आपका total list होती है कि भाई ये इसके अंदर part है federal list का part है एक subject है दू subject है पंचायती राज के कितनी आपका amendment ये बताएगा और इसके अलावा 11 schedule आपका basically deal करता है हमारा पंचायती राज से पंचायती राज में अलग-अलग committees भी आती है LM सिंग भी committee इसके अलावा आपका जो है अशोक महता committee ठीक है ये सारी committees के बारे में आपका जो है बातचीत हो सकती है paper के अंदर की किस ची committee हो गई बलवन तराय महता committee हो गई ये सब डील करती है आपका किससे ये सब डील करती है आपका जो है पंचायती राज से इसके बाद 74 constitution amendment act पर आते हैं जिसको आपका क्या कहते है municipality municipality को आपका deal करने के लिए भी आपका क्या करेंगे आप 12th schedule का इस्तिमान लेंगे 12th schedule आपका GST के लिए आपका कौन सा amendment हो सकता है GST के लिए आपका हमको कौन सा amendment करना पड़ेगा इसमें से क्या 101st है कि आपका 100 है ठीक है बताईएगा मुझे अच्छा GST जो आपका लेकर आया गया था वो आया था आपका 2017 में ठीक है वो आया था आपका जो है 2017 में इसको लेकर आया थे आपका 101st Constitution Amendment Act of 2016 के अंदर बट इसको implement जो किया गया है वो किया गया है आपका 2017 के अंदर तो implementation आपका जो है इसको याद रख लिएगा इसके अलावा 86 Constitution Amendment Act of 2002 Right to Education को आपका जो है बढ़ा दिया गया 21 साल से वो सुदी 6 to 14 इयर्स तक के बच्चों को आपका जो है अबब के रहा हा सबस्ता माज़ा दूँ किया किया सुदी 1 नियर्स Lights आपका 50 मृ गभड़ाही को आपका 50 मृ एलावा है ऐतście किया esa गया है वो तो आपका is अलावा गड़ा है